हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है DK अमेजिंग Knowledge पर। आज का टॉपिक है हिरोशिमा और नागासाकी पर गिरे परमाणु बंबों से जुड़े तथ्य के बारे में कुछ अनोखी जानकारियां। अगर यह जानकारी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो शुरू करते हैं। एक, पहला परमाणु बम 6 अगस्त 1945 को सुबह सवा आठ बजे हिरोशिमा पर और दूसरा इसके सिर्फ तीन दिन बाद यानी कि 9 अगस्त को नागासाकी पर गिराया गया था। दो, हिरोशिमा पर जो परमाणु बम गिराया गया था उसका नाम लिटिल बॉय और नागासाकी पर गिराए गए परमाणु बम का नाम फैट मैन था। तीन, पहला बम हिरोशिमा पर गिराए जाने का फैसला बम गिराने से सिर्फ एक घंटे पहले लिया गया था क्योंकि हिरोशिमा का मौसम साफ था और प्लेन को आसानी से उड़ाया जा सकता था। चार, नागासाकी पर जो बम गिराया गया था उसे पहले जापान के कोकुरा शहर पर गिराया जाना था, पर कोकुरा शहर का मौसम उस समय साफ नहीं था, इसलिए अमेरिकी सेना ने बम को नागासाकी पर ही गिरा दिया। पाँच, हिरोशिमा और नागासाकी पर गिराए दोनों बम एक दूसरे से बिल्कुल अलग थे। 6 अगस्त को हिरोशिमा पर गिराया गया लिटिल बॉय यूरेनियम पर आधारित था और उसका वजन 4000 किलो और लंबाई 10 फुट थी। नागासाकी पर गिराया गया फैटमैन प्लूटोनियम पर आधारित था और उसकी वजन 4500 किलो और लंबाई 11.5 फुट थी। छह, सुतोमो यामागुची सुतोमो यामागुची हिरोशिमा और नागासाकी पर गिराए जाने वाले दोनों बम्बों से पीड़ित व्यक्ति हैं। हिरोशिमा पर बम गिरने के दिन वो वहीं थे और बम फटने के बाद उनके शरीर का कुछ हिस्सा बुरी तरह से झुलस गया और वो इलाज के लिए नागासाकी आ गए। जब वो हिरोशिमा बम धमाके का हाल अपने एक करीबी को बता ही रहे थे तब अचानक नागासाकी वाले बम के धमाके की आवाज़ भी उन्हें सुनाई थी, पर इस बार उन्हें कोई खास चोट नहीं आई थी क्योंकि वो बम के प्रभाव क्षेत्र से थोड़ी दूर थे। सुतोमो यामागुची का निधन 2010 में पेट के कैंसर की वजह से हो गया था। सात, हिरोशिमा और नागासाकी आज रेडियोएक्टिव फ्री शहर है क्योंकि दोनों बम जमीन से कुछ सौ फुट की ऊंचाई पर हवा में फटे थे। आठ, दोनों परमाणु बम्बों के फटने से कुछ समय इनके आसपास के चार माइनस पाँच किलोमीटर के दायरे का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया था। नौ, परमाणु बम्बों के कारण हिरोशिमा और नागासाकी के लगभग तीन लाख लोग मारे गए थे। लगभग एक लाख लोग तो बम गिरते ही मारे गए थे और बाकी के दो लाख अगले कुछ सालों में कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों से लड़ते हुए तिल तिल कर मर गए। दस। अमेरिका ने कभी इन परमाणु बम्बों से हुए जानी नुकसान की माफ़ी नहीं मांगी। हाल ही में बराक ओबामा हिरोशिमा धमाके की बरसी पर शोक प्रकट करने जापान ज़रूर गए थे, पर माफ़ी मांगने से इनकार कर दिया था। ग्यारह। सीटी स्कैन कराने से शरीर में उतनी ही रेडिएशन की मात्रा पहुँचती है जितनी हिरोशिमा धमाके के प्रभाव क्षेत्र से दो किलोमीटर दूर स्थित व्यक्ति में पहुँची। बारह। हिरोशिमा बम धमाके में लगभग पंद्रह अमेरिकी भी मारे गए थे। इस बात का पता अमेरिका को 1970 में लगा। ऐसी और जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहे और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।